नगर सेठ धनंजय का हिमधौत धवल महालय आज विविध रंग की पताकाओं से सजाया गया था। सिंहद्वार का तोरण फूलों से बनाया गया था। बड़े बड़े हाथियों, घोड़ों, रथ, पालकी आदि वाहनों पर नगर के धनी मनी पुरुष आ रहे थे। लंबा अंग रखा, जड़ाऊ उपत्तीश पहने विनयधर और दंडधर लोग दौड़ दौड़कर समागत अतिथियों की अभ्यर्थना कर रहे थे। दास, दासी, द्वारपाल सब अपनी अपनी व्यवस्था में व्यस्त थे। धनंजय सेठ शुभ्र परिधान पहने, कंठ में रत्नाहार धारण किए हुए, मस्तक पर बहुमूल्य उपत्तीश पहने समागत अतिथियों का स्वागत कर रहे थे। किंतु उनका हृदय रो रहा था। उनका मुख गंभीर और नेत्र आर्द्र थे। एक हजार भिक्षु संघ के सहित उपाचार्य भदंत बंधुगुप्त प्रांगण में पहुंच चुके थे। भिक्षुगण मंद स्वर में मंत्र का पाठ कर रहे थे। उनका सम्मिलित कंठ स्वर वातावरण में एक अद्भुत कंपन उत्पन्न कर रहा था। विविध वाद्य बज रहे थे। समागत अतिथियों को विनयधर दौड़ दौड़कर उचित आसनों पर बैठा रहे थे। धनंजय सेठ ने व्यस्त भाव होकर इधर उधर देखा। सामने ही उनका अंतेवासी विश्वस्त सेवक सुखदास उदास मुंह चुपचाप निश्चय खड़ा था। सेठ ने कहा, भणे सुखदास, तनिक देखो तो कुमार के तैयार होने में कितना विलंब है। भिक्षुगण आ गए हैं और अब महाराजा धीराज और आचार्य के आने में विलंब नहीं है। सुखदास ने मालिक की विषादपूर्ण दृष्टि और कंपित स्वर को हृदयंगम किया। वह बिना कोई उत्तर दिए स्वामी के सम्मुख नतमस्तक होकर चला गया। सुखदास सेठ का पुराना नौकर था। उसका इस महाजन के घर में परिवार के पुरुष की भांति ही आदर मान था। वह अधेड़ आयु का एक ठिगना, मोटा और गौर वर्ण पुरुष था। चांद उसकी गंजी थी, चेहरा सदा हास्य से भरा रहता था, पर इस समारोह में उसका मुंह भी भरे हुए बादल के समान हो रहा था। वह सेठ के दुख और विवशता को जानता था, उसके पुत्र की मनोदशा भी समझता था। जो कार्य हो रहा था वह उसका कट्टर विरोधी था, परंतु वह विवश था। बौद्धों के पाखंड, दुराचार और दृष्टिवृत्ति को वह जानता था। इन ढोंगी भिक्षुओं की घर्षणा करने का वह कोई अवसर नहीं चूकता था। महाश्रेष्ठी के पुत्र का नाम दिवोदास था। वह बाईस वर्ष का दर्शनीय युवक था। रंग उसका मोती के समान था। उज्जवल हीरक पंक्ति सी उसकी धवल दंतावली थी। उत्फुल्ल कमल दल से उसके नेत्र थे और सघन घन गर्जना सा उसका कंठ स्वर था। वह नवीन वृषभ की भांति चलता था। उसका हास्य जैसे फूल बिखेरता था।
सुखदास ने श्रेष्ठी पुत्र को अपनी गोद में खिलाया था। उसकी अपनी कोई संतान न थी। इस निरीह दंपति ने श्रेष्ठी पुत्र में ही अपना वात्सल्य समर्पित किया था। बालक दिवोदास सेवक सुखराम के घर जाकर उसकी गोद में बैठकर उसके हाथ से उसके घर का रूखा सूखा भोजन करता और उसकी गोद में सुखदास की कहानियां सुनते सुनते सो जाता था। श्रेष्ठी और उनकी गृहिणी को इसमें कोई आपत्ति न थी। पुत्र के प्रति सुखदास के प्रेम से वे परिचित थे। इसमें उन्हें सुखोपलब्धि होती थी। इसी प्रकार दिवोदास युवा हो गया। युवा होने पर भी सुखदास के प्रति उसकी आसक्ति नहीं गई। वह उसे पृथ्व्य कहकर पुकारता था। सुखदास दिवोदास के विवाह की कितनी ही रंगीन कल्पनाएं करता। पति पत्नी झूठ मूठ को ही दिवोदास के विवाह की किसी काल्पनिक बात को लेकर लड़ पड़ते और जब दोनों निर्णय के लिए श्रेष्ठी दंपति के पास जाते तो श्रेष्ठी दंपति खिलखिलाकर हंस पड़ते थे। आज हम सब की सुखद भावनाओं पर जैसे तुषारापात हो गया। सुखदास की मर्म कथा को कौन जान सकता था। वह अपने हाहाकार करते हुए हृदय की पीड़ा को छुपाकर अंतःपुर की ओर चला गया। अंतःपुर में परिचारिकाएं दिवोदास को मंत्रपूत जल से स्नान करा रही थीं। पांच भिक्षु मंत्र पाठ कर रहे थे। दिवोदास गंभीर थे। उनके स्वर्णागत पर केसर का उपटन किया गया था। सुगंध से कक्ष भर रहा था। चेरी और सुहागिनें मंगल गीत गा रही थीं। परिचारिकाओं ने स्नान के बाद दिवोदास को बहुमूल्य वस्त्र और आभूषण पहनाए। यह देख गृह पत्नी ने आंखों में आंसू भरकर कहा, पुत्र का यह कुछ ही क्षणों का श्रृंगार है, फिर तो पीत, चीवर और भिक्षा पात्र। उसकी आंखों से झरझर अश्रुधारा बह चली। सुखदास ने गृहिणी का यह विषादपूर्ण वाक्य सुन लिया। उसने ठंडी सांस लेकर कहा, हाय, आज का यह दिन देखने ही को मैं जीवित रहा। परंतु शीघ्र ही उसने अपने आप को संभाला। आंखों की कोर में आए आंसू पोंछ डाले और आगे बढ़कर कहा, कुमार, मालिक की आशा है कि महाराजा धीराज और आचार्य के पधारने में अब देर नहीं, तनिक जल्दी करो। कुमार ने स्थिर स्वर में कहा, पितृव्य, पितृचरणों में निवेदन कर दो कि यह दास तैयार है। सुखदास ने क्षण भर ओस से भीगे हुए शतकमल की भांति सुषमा संपन्न कुमार के मुख की ओर देखा और अच्छा कहकर वहां से चला गया। इसी समय महाश्रेष्ठी ने आकर दोनों हाथ फैलाकर कहा, पुत्र, प्यारे पुत्र। दिवोदास ने सम्मुख खड़े होकर कहा, पितृचरणों में अभिवादन करता हूँ। आयुष्मान हो, यशस्वी हो पुत्र। अनुगृहित हुआ।
तो पुत्र, तुम तैयार हो? महाश्रेष्ठी ने कंपित कंठ से कहा। हाँ पिताजी। पुत्र मेरा हृदय दल बैठा जा रहा है। पिताजी, यह तो आनंद का अवसर है। अरे पुत्र, मैं तेरे बिना रहूँगा कैसे? ये सारी पृथ्वी तप्त तवे की भांति अभी से जलती दिख रही है। अब यह सुख, वैभव, धन राशि, हाय, मैंने क्या सोचा था? किंतु महाराज की आज्ञा। सेठ के होंठ कांपे, नेत्रों से आँसू टपक पड़े। सुखदास ने व्यक्त भाव से आकर कहा, स्वामीन, महाराजाधिराज श्री यशोधर्म देव तथा भिक्षु श्रेष्ठ आचार्य बंधुगुप्त पधार रहे हैं। धनंजय सेठ ने आँखें पोछी और उनकी अभ्यर्थना को दौड़ चले। उन्होंने महाराज और भिक्षु श्रेष्ठ की अभ्यर्थना की और कक्ष में ले आए। दिवोदास ने भूताप करके साष्टांग प्रणाम किया। बंधुगुप्त ने दोनों हाथ ऊँचे कर कर कहा, कल्याण कल्याण। फिर आगे बढ़कर सेठ से कहा, श्रेष्ठीराज, महासंघ स्थविर वज्रसिद्ध ने आपका मंगल पूछा है और मंजू श्री वज्रतारा देवी ने यह गंधमाल्य दिया है। धनंजय सेठ ने गंधमाल्य लेकर मस्तक पर रखा और कहा, भला महासंघ स्थविर प्रसन्न तो है ना? वे सदा सबकी कल्याण कामना में लगे रहते हैं। वे सर्वत्यागी सिद्ध महापुरुष हैं, उन्हें सुख दुख नहीं व्यापता। फिर उन्होंने आगे बढ़कर कुमार के मस्तक पर हाथ धरकर कहा, धन्य कुमार, तुमने वही किया जो तथागत ने किया। तुम्हारा जीवन धन्य हुआ। दिवोदास ने मौन भाव से आचार्य के चरणों में मस्तक नवा दिया। सेठ ने कहा, आचार्य, मैंने अपना कुल दीपक धर्म के लिए दे दिया। श्रेष्ठिराज, यह संसार का दीपक बनेगा। इस समय महाराज ने आगे बढ़कर सेठ के कंधे पर हाथ धर के कहा, क्या तुम बहुत दुखी हो श्रेष्ठी? नहीं देव, किंतु अब यही इच्छा है कि ये महल, अटारी, धन, स्वर्ण सभी संघ के शरण में हो जाएँ और यह अधम भी संघ के एक कोने में स्थान प्राप्त करे। आचार्य ने प्रसन्न मुद्रा में कहा, यह तो बहुत अच्छा विचार है। श्रेष्ठीराज, धर्म में आपकी मति बनी रहे। अच्छा अब देर क्यों? अनुष्ठान का मुहूर्त तो सन्निकट है।
सब कुछ तैयार है आचार्य। तो चलिए। सब लोग चले। आगे आगे सुखदास मार्ग बताता हुआ, पीछे राजा, आचार्य और धनंजय श्रेष्ठी, उनके पीछे कुमार कुमार के पीछे स्त्रियां मंगल गान करती हुई और उनके पीछे मेहमान। बाहर आने पर कुमार को सुखपाल पर सवार कराया गया। सोलह दंडधर सुखदास की अध्यक्षता में आगे आगे चले। उनके पीछे स्त्रियां मंगल गान करती हुई चली। उनके पीछे एक सौ दासियां हाथ में पूजन सामग्री लेकर चली। उनके पीछे एक हजार भिक्षु नमो बुद्धाय नमो अरहंताय का उच्चारण करते चले। पीछे हाथियों, घोड़ों, पालकियों के समागत भद्रजन और पैदल। राह में पुर स्त्रियों ने अपने सिर के केशों से मार्ग की धूल साफ की। नागरिकों ने पथ पर बहुमूल्य दुशाले बिछाए। कुलवधुओं ने झरोखों से खिले फूल बिखेरे। विविध वाद्य बज रहे थे। भिक्षु मंत्र पाठ करते हुए चल रहे थे। समारोह संघाराम के विशाल द्वार के सम्मुख आकर विस्तृत मैदान में रुक गया। सब कोई पंक्तिबद्ध हो स्तब्ध भाव से खड़े हो गए। सबकी दृष्टि संघाराम के विशाल सिंह द्वार पर थी, जिसके पट बंद थे। उन्हीं को खोलकर महासंघ स्थविर आने वाले थे। संघाराम का सिंह द्वार बड़ा विशाल था। यह गगनचुंबी सात खंड की इमारत थी। समारोह के पहुंचते ही संघाराम की बुर्जियों पर से भेरी नाद होने लगा। संघाराम दुर्ग की भांति सुरक्षित था। उसका द्वार बंद था। सभी की दृष्टि उस बंद द्वार पर लगी थी। यह द्वार कभी नहीं खुलता था। केवल उसी समय यह खोला जाता जब कोई राजा, राजकुमार या वैसे ही कोटि का व्यक्ति दीक्षा ग्रहण कर भिक्षु बनता था। श्रेष्ठी पुत्र को इसी द्वार से प्रवेश होने का सम्मान दिया गया था। बाजे बज रहे थे। भिक्षुगण मंद स्वर में नमो अरहंताय नमो बुद्धाय का पाठ कर रहे थे। भेरी नाद के साथ ही सिंह द्वार खुला। सोलह भिक्षु पवित्र पात्र लेकर वेदी के दोनों ओर आकर खड़े हो गए। धीरे धीरे आचार्य वज्रसिद्ध स्वर्ण दंड हाथ में ले स्थिर दृष्टि सम्मुख किए आगे बढ़े। उनके पीछे पांच महाभिक्षु पवित्र जल का मार्जन करते तथा गंधमाल्य लिए पृथ्वी पर दृष्टि गड़ाए चले। उन्हें देखते ही सब कोई पृथ्वी पर घुटने टेक कर झुक गए। आचार्य सीढ़ियों से उतरकर शिष्यों सहित कुमार के पास पहुंचे। उन्होंने मंगल पाठ करके पवित्र जल कुमार के मस्तक पर छिड़का तथा स्वास्ति पाठ करके नमो बुद्धाय नमो अरहंताय कहा। कुमार सिर झुकाए उकड़ू उनके चरणों पर बैठे थे। आचार्य ने कहा, उठो वत्स और वेदी पर चलो।
वेदी पर बुद्ध की विशाल प्रतिमा थी। उसी के नीचे कुश आसन पर महासंघ स्थविर बैठे, सम्मुख कुमार नतजानु बैठे। दीक्षा का प्रारंभ हुआ। आचार्य ने खड़े होकर कहा, कहो वत्स, बुद्धम शरणम गच्छामि। दिवोदास ने घुटनों के बल बैठकर कहा, बुद्धम शरणम गच्छामि। आचार्य, संघम शरणम गच्छामि। दिवोदास, संघम शरणम गच्छामि। सुखदास की स्त्री का नाम सुंदरी था। वह यूं तो भली स्त्री थी, परंतु मिजाज की चिड़चिड़ी थी। सुखदास घर बार से थोड़ा बेपरवाह था। उसे अपने वेतन की भी चिंता न थी। वह नौकरी नहीं बजाता था। सेठ के घर को अपना घर समझकर रहता था। उनसे प्रेम करता था। जिस दिन कुमार दिवोदास की दीक्षा हुई, उससे एक दिन प्रथम सुखदास और उसकी पत्नी में खूब वागयुद्ध हुआ। वागयुद्ध का मूल कारण था कि सुखदास ने तेईस वर्ष पूर्व सुंदरी से उसके लिए एक जोड़ा नुपुर बनवा देने का वादा किया था। वे नुपुर अभी तक उसने नहीं बनवा कर दिए थे। तेईस वर्षों के इस अंतर ने सुंदरी को अधेड़ बना दिया था। प्रायः प्रतिदिन ही वह सुखदास से नुपुर का तकाजा करती थी और प्रतिदिन सुखदास उसे कल अवश्य बनवा देने का वादा कर देता था। इसी प्रकार कल करते करते तेईस वर्ष बीत चुके थे। कल रात इस मामले ने बहुत गहरा रंग पकड़ा था। सुंदरी को इसके लिए आंसू गिराने पड़े थे और सुखदास ने प्रणबद्ध होकर वचन दिया था कि यदि कल नुपुर नहीं बनवा कर दूंगा तो घर बार छोड़कर भिक्षु हो जाऊंगा। सुंदरी को नुपुर पहनने की बड़ी अभिलाषा थी। वार्धक्य आने पर भी वह कम नहीं हुई थी। उसने कहा, भिक्षु हो जाओगे तो सब्र कर लूंगी, पर यदि कल न लाए तो देखना मैं कुएं तालाब में डूब मरूंगी। सुखदास अच्छा अच्छा समझ गया कहकर घर से बाहर चला गया था। आज सुखदास को एक साहस करना पड़ा। दिवोदास का भिक्षु होना वह सहन न कर सका। बौद्धों के पाखंड से वह खूब परिचित था। उसने चुपचाप दिवोदास की सहायता करने के लिए भिक्षु वेश धारण किया, दाढ़ी मूछ का सफाया कर लिया और पीत कफनी पहन ली। उसने चुपचाप संघाराम में दिवोदास के पास रहने की ठान ली थी। सुंदरी आज बहुत क्रोध में थी। उसने निश्चय किया था आज जैसे भी हो वह नुपुर बिना मंगाए न रहेगी। जब देखो झूठा बहाना, बहाने ही बहाने में खाने पीने के दिन बीत गए। आज वह नहीं या मैं नहीं।
वह बड़बड़ाती हुई बाहरी कक्ष में आई। उसका इरादा कल के युद्ध को फिर से जारी करके पति को परास्त कर डालने का था। कक्ष में देखा वहां सुखदास के स्थान पर कोई भिक्षु पीत कफनी पहने बैठा है। सुखदास की भांति सुंदरी भी भिक्षुओं को एक आंख नहीं देख सकती थी। उसने भिक्षु को देखते ही आग बबूला होकर कहा, यह कौन मूड़ी काटे बैठा है? अरे तू कौन है? यह मैं हूं प्रेम प्यारी जी, तुम्हारा सुखदास। अब तुम इसे भिक्षु सुखानंद कहना। सुंदरी का कलेजा धक से रह गया। उसने घबरा कर कहा, क्या भांग खा गए हो? मूछों का एकदम सफाया कर दिया। फिर तुम ही तो इन्हें कोसा करती थी। कहो अब मुंह कैसा लगता है? आग लगे इस मुंह में, यह भिक्षु का बाना क्यों पहना है? तुम्ही ने कहा था साधु होकर घर से निकल जाओ, मैं संतोष कर लूंगी। लो अब जाता हूं। सुखदास ने जाने का उपक्रम किया तो सुंदरी ने रोकर उसका पल्ला पकड़ लिया। रोते रोते कहा, हाय हाय, यह क्या करते हो? अरे ठहरो, कहाँ जाते हो? जाता हूं। अरे मुझे भरी जवानी में छोड़े जाते हो निर्दयी। अरे वाह रे भरी जवानी, कब तक जवान रहोगी? जाने दो, मैं नुपुर नहीं मांगती। अब तुम नुपुर लेकर ही रहना, मुझसे क्या वास्ता, मैं तो चला। अरे अरे लोगों देखो, मैं तो लुट गई। नहीं, मैं नहीं जाने दूंगी। वह रोती हुई लिपट गई। तो तब क्यों कहा था? वो तो झूठ मूठ कहा था। तो प्रेम प्यारी जी, मैं भी झूठ मूठ का भिक्षुक बना हूं, कोई सचमुच थोड़े ही है। अरे यह क्या बात है? किसी से कहना नहीं, गुपचुप बात है। अरे तो तुम झूठ मूठ क्यों मुड़ मुड़ा बैठे हो? तो क्या करता, मालिक की अकल तो पिलपिली हो गई है। जवान बेटे को बैठे बिठाए मुड़ मुड़ा कर घर से निकाल दिया। भिक्षु सारे गुरु घंटाल भेड़िए हैं, उन सब की दांत सेठ की दौलत पर है। भैया पर न जाने कैसी बीतेगी। मेरा उनके साथ रहना बहुत जरूरी है, समझी प्रेम प्यारी जी? पर मेरी क्या गति होगी, यह भी सोचा? नुपुर नहीं थे, तुम तो थे, इसी से संतोष था। अब तो तुम भी दूर हो जाओगे। आज झूठ मूठ के साधु बने हो, कल के सचमुच के बनने में क्या देर लगेगी? अरे नहीं प्रेम प्यारी जी, कहीं ऐसा भी हो सकता है? तुम्हें छोड़कर भला सुखदास की गत कहाँ? पर भैया की सेवा करना भी मेरा धर्म है। लो अब मैं जाता हूँ।
तो फिर मुझे क्या कहते हो? बस के इस झमेले से बेबाक हुआ कि मुझे नुपुर बनवाने हैं। भाड़ में जाए नुपुर, मेरे लिए तो तुम बने हो। मैं तो पक्का बना बनाया हूं, चिंता न करो। फिर कब आओगे? रोज ही आएंगे, आने में क्या है, सभी भिक्षु भिक्षा के लिए आते हैं, हम यही मिला करेंगे। अच्छा साध्वी, तेरा कल्याण हो, यह भिक्षु धर्मानंद चला। हाय हाय निर्मोही, पर तनिक ठहरो तो। अब नहीं ठहरूंगा, देखो तो भैया को कहाँ और कैसे रखा गया है। तो फिर जाओ। जाता हूँ। सुखदास धीरे धीरे घर के बाहर चला। सुंदरी आंखों में आंसू भरे एक टक देखती रही। प्रातःकाल का समय था। विहार का सिद्धि द्वार अभी खुला था। बहुत से गृहस्थ नागरिक देवी वज्रतारा के दर्शन करने आ जा रहे थे। भिक्षुगण इधर उधर घूम रहे थे। कोई सूत्र धो रहा था, कोई चीरव धो रहा था, कोई स्थान शुद्धि में लगा था। सुखदास भिक्षु वेश में रामपद गुनगुनाता दिवोदास की खोज में इधर उधर घूम रहा था, पर दिवोदास का कहीं पता नहीं लग रहा था। एक भिक्षु ने उसे टोक कर कहा, मूर्ख, विहार में गाता है, नहीं जानता गाना विलास भिक्षुओं के लिए नहीं है, भिक्षु को मंत्र पाठ करना चाहिए। सुखदास ने आंखें कपाल पर चढ़ाकर कहा, मुझे मूर्ख कहने वाला ही मूर्ख है। अरे मैं त्रिगुण सूत्र का पाठ कर रहा हूं, जानता है? त्रिगुण सूत्र? हाँ हाँ, पर वह कंठ से उतरता नहीं। जानते हो त्रिगुण सूत्र? नहीं जानता भदंत, तुम कौन यान में हो? बात मत करो, सूत्र भूला जा रहा है। सुखदास गुनगुनाता हुआ फिर एक ओर चल दिया। कुछ दूर जाकर उसने आप ही आप भुनभुनाते हुए कहा, वाह क्या सफाचट खोपड़ियां हैं यहाँ जमा, जी चाहता है दिन भर इन्हें चपतियाता रहूं, पर अपने राम को, कुमार को टटोलना है। पता नहीं इस समुद्र में कैसे वो मोती ढूंढा जाएगा। वह एक बूढ़ा भिक्षु दिख रहा है, पुराना पापी दिख पड़ता है, इसी से पूछूं। सुखदास ने आगे बढ़कर कहा, भदंत नमो बुद्धाय। नमो बुद्धाय। भदंत कह सकते हो भिक्षु धर्मानुज कहाँ हैं? तुम मूर्ख प्रतीत होते हो, नहीं जानते कि वह महातमस में आचार्य की आज्ञा से प्रायश्चित कर रहा है। यह महातमस कहाँ है भदंत? शांत पापे, अरे तुम महातमस में जाओगे? जानते हो वहां जो जाता है उसका सिर कटकर गिर पड़ता है। वहां चौसठ सहस्र डाकिनियों का पहरा है।
ओहो, तो भदंत किस अपराध में भिक्षु धर्मानंद को महातमस दिया गया? इतने में दो तीन भिक्षु और वहां आ गए। उन्होंने सुखदास की अंतिम बात सुन ली। सुनकर वे बोले, मत कहो मत कहो, कहने से भी पाप लगेगा। उसी समय आचार्य बंधुगुप्त उधर आ निकले। आचार्य ने कहा, तुम लोग यहाँ क्या गोष्ठी कर रहे हो? आचार्य, यह भिक्षु पूछता है। क्या पूछता है? पाप पाप, भारी पाप लगेगा आचार्य, कैसे कहें? कहो, मैंने पवित्र वचनों से तुम्हें पाप मुक्त किया। तब सुनिए महाराज, यह जो नया भिक्षु देवोदास, धर्मानुज कहो, वह तो प्रायश्चित में है, वह तो काक्ष चंद्रायण कर रहा है। जी हाँ, महातामस में चार मास में वह दोषमुक्त होगा। किंतु यह भिक्षु कहता है कि मैं वहां जाऊंगा। क्यों रे? आचार्य ने आंखें निकालकर सुखदास की ओर देखा। सुखदास ने बद्धांजलि कहा, किंतु आचार्य, भिक्षु धर्मानुज ने क्या अपराध किया? अपराध? अरे तू केवल उसे अपराध ही कहता है। आचार्य, मेरा अभिप्राय पाप से है। महापाप किया है उसने। उसका मन भोग वासना में लिप्त है। वह कहता है उस पर बलात्कार हुआ है। मन की शुद्धि के लिए संघ स्थविर ने उसे चार मास का कक्ष चंद्रायण व्रत का आदेश दिया है। कैसे मन की शुद्धि आचार्य? अरे तू कैसा भिक्षु है, विहार के साधारण धर्म को भी नहीं जानता। किंतु इसी बात में इतना दोष? बुद्धम शरणम, तू निरा मूर्ख है, तुझे भी प्रायश्चित करना होगा। क्या गरम सीसा पीना होगा? ठीक नहीं कह सकता, महासंघ स्थविर को सूचना देनी होगी। विधान पिटक में तेरे लिए दस हजार प्रायश्चित हैं। बाप रे, दस हजार! जाता हूँ संघ स्थविर को सूचना दे दूं। देखता हूँ विहार अनाचरण का केंद्र बनता जा रहा है। आचार्य बड़बड़ाते एक ओर चल दिए। सुखदास मुंह बाए खड़ा रह गया। शेष कहानी अगले भाग में। जल्द मिलूंगी दूसरे भाग के साथ। नमस्कार।